Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का मैं वीडियो लेकर आया हूं bscagriculture3rdsemester वालों के लिए। थर्ड सेमेस्टर के बारे में हम बात करेंगे तो इसमें हम लेकर आए हैं environmental studies and disaster management, जिसका कोर्स है। इसका जो पेपर कोड रहेगा ए जी तीन हज़ार आठ रहता है। तो इसके बारे में आज हम लोग बात करेंगे। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी कर दीजिएगा। चलिए इसमें बात करते हैं सबसे पहले सेक्शन ए की। सेक्शन ए में देखते हैं किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे। तो सेक्शन ए में आप लोगों से long answer, short answer type के क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए थे। इस बार भी इसी प्रकार के क्वेश्चन आप लोगों से लगभग पूछे जाएंगे। ठीक है, तो प्रत्येक प्रश्न जो रहेगा वो पाँच अंकों का रहेगा। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है कि describe the following in short, मतलब शॉर्ट नोट्स के बारे में, शॉर्ट नोट्स के तरीके से इनको बताना है। पहले का ए नंबर में है खाद्य श्रृंखला, मतलब फूड चेन के बारे में आप लोगों को बताना है ए नंबर पर। बी नंबर पर आता है इन सितु संरक्षण, मतलब इन सितु कंजर्वेशन क्या होता है इसके बारे में आप लोगों को बताना है। सी नंबर पर आता है बाढ़ आपदा प्रबंधन, मतलब फ्लड Disaster Management के बारे में लिखना है। अगला आता है भगदड़ आपदा, मतलब स्टैम्पेड डिजास्टर के बारे में बताना है। अगला आता है ई नंबर में नाइन कोविड नाइन्टीन आपदा, मतलब कोविड नाइन्टीन डिजास्टर के बारे में आप लोगों को लिखना है। और अगला नेक्स्ट आता है आखिरी परितंत्र, पारितंत्र मतलब इकोसिस्टम के बारे में आप लोगों को बताना है। तो ये आप लोगों के सेक्शन ए में क्वेश्चन पूछे गए थे, जो कि सारे के सारे आप लोगों को करने थे, क्योंकि ये सारे कंपलसरी हैं। इसके बाद बात करते हैं हम सेक्शन बी की। सेक्शन बी में क्या है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे, लॉन्ग आंसर टाइप के जो चार प्रश्न रहेंगे, इनमें से एक प्रश्न करना अनिवार्य होगा, जो कि दस अंकों का रहेगा। इसमें बात करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन की। सबसे पहला क्वेश्चन आता है कि आपदाओं से क्या आप क्या समझते हैं, प्राकृतिक आपदाओं की संक्षेप में व्याख्या कीजिए। What do you mean, what do you understand by disaster and briefly explain the natural disaster. तो प्राकृतिक आपदाओं की संक्षेप में व्याख्या करनी है इसमें। अगला क्वेश्चन अथवा में पूछा गया था कि प्राकृतिक संसाधन क्या हैं तथा संक्षेप में इनका वर्णन कीजिए। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट पूछा गया था कि पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा प्रवाह पर निबंध लिखिए। Write the essay on energy flow in ecosystem के बारे में बताना है। अगला क्वेश्चन रहेगा कि प्रदूषक क्या है, इनके प्रकारों का वर्णन कीजिए। What the what are pollutants and describe their kinds, इनके बारे में आप लोगों को बताना है। अगला क्वेश्चन रहेगा, अगला सेक्शन रहेगा कि सेक्शन सी, सेक्शन सी में क्या रहेगा, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न रहेंगे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में चार ऑप्शन आप लोगों को दिए जाएंगे, एक प्रश्न करना अनिवार्य होगा और दस अंकों का रहेगा आप लोगों का प्रश्न। ठीक है, तो सबसे पहले बात करेंगे पहले क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन सेक्शन सी में पूछा गया था कि जैव विविधता से आप क्या समझते हैं, भारत में जैव विविधता संरक्षण पर चर्चा कीजिए। What do you understand by biodiversity and discuss biodiversity conservation in India.
इसके बाद हम बात करेंगे जलवायु परिवर्तन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो जलवायु परिवर्तन पर संक्षिप्त टिप्पणी, write a short note on climate changes के बारे में बताना है। अगला अथवा में क्वेश्चन क्या रहेगा हमारा, अगला अथवा में क्वेश्चन रहेगा कि भारत में आपदा प्रबंधन, भारत में आपदा प्रबंधन की संस्थागत संरचना का वर्णन कीजिए तथा आपदा प्रबंध में इसरो की भूमिका पर प्रकाश डालना होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन रहेगा कि अथवा में क्या रहेगा कि तालाब परितंत्र क्या है, इसके घटकों को वर्गीकृत कर विभिन्न पोषी स्तरों का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। What is pond ecosystem and classify its components and describe the different trophic levels of examples के बारे से बताना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन अब आप लोगों का लास्ट क्वेश्चन था, तो ये इसी प्रकार से आप लोगों का क्वेश्चन पेपर आया हुआ था environment का। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।